हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Chhaya Tailor में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, ये मेन फैब्रिक है, ये अस्तल का फैब्रिक है। तो पहले हम अस्तल पर इस पर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे अस्तल को हम बिछा लेंगे। जो फोल्ड वाला हिस्सा है वो हम अपनी तरफ रखेंगे, खुला हुआ हिस्सा हम दूसरी तरफ रखेंगे। यहाँ पे जब हम blouse की लंबाई देखेंगे तो पूरे blouse की हमारी लंबाई है चौदह इंच, तो एक इंच इसमें प्लस करेंगे, पंद्रह पर निशान हम लगाएंगे। नीचे से अगर कपड़ा आपका सीधा नहीं है, पहले हम नीचे से कपड़ा सीधा कर लेंगे। कपड़े को हम सीधा कर लिया हमने नीचे से। अब हम लंबाई के निशान लगाएंगे। चौदह इंच हमारी लंबाई है तो पंद्रह पर यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। और फ्रेंड्स, बहुत ही इजी तरीका हम बता रहे हैं कि आप शोल्डर किस साइज़ में कितने हमें शोल्डर लेने हैं, बिल्कुल आप अच्छी तरीके से यहाँ पे समझ जाएंगे। तो यहाँ पे एक blouse लीजिए और blouse के हम शोल्डर नापेंगे और आप शोल्डर निकालना सीख जाएंगे। तो यहाँ पे हम शोल्डर निकालेंगे तो हमारे यहाँ पे दो इंच शोल्डर, जो तैयार शोल्डर है वो दो इंच है। तो यहाँ पे कैसे हम दो इंच से शोल्डर निकालेंगे, आधा इंच हमारा गले की पट्टी की तरफ चला जाता है, आधा इंच जो हम बाजू ज्वाइंट करते हैं उसमें चला जाता है। तो एक इंच, दो इंच हमारे शोल्डर हैं तो एक इंच इसमें प्लस करके हम शोल्डर निकाल सकते हैं, तीन इंच। तो कैसे हमें कितने शोल्डर लेने हैं, अड़तीस साइज है हमारा, अड़तीस साइज किस कितना भी साइज हो तो आप लेकिन blouse से यहाँ पे निकाल सकते हैं। यहाँ पे हमारा सीना है अड़तीस, तो यहाँ पे हम एक लाइन करेंगे। पहले सीधी आप अपनी लाइन कर लें, फिर यहाँ पे गले की जो चौड़ाई है वो हम यहाँ पे ढाई इंच रखेंगे। जो गले गला हम फैलाएंगे ढाई इंच। यहाँ पे दो इंच हमारे शोल्डर हैं, देखिए दो इंच हमारे शोल्डर हैं, तो आधा इंच हमारा गले की तरफ चला जाएगा और आधा इंच हमारा बाजू की तरफ। तो यहाँ पे तीन इंच हमने कर लिया। तो यहाँ पे साढ़े पाँच इंच हमारे यहाँ पे शोल्डर हो गए हैं पूरे। यहाँ से भी एक निशान लगा, साढ़े पाँच ही इंच यहाँ पे हम आर्म होल लेंगे। दो ढाई दो इंच हमारा यहाँ पे गला हो गया, तीन इंच हमने यहाँ पे शोल्डर ले लिए, तो हमारे यहाँ पे हो गए हैं साढ़े पाँच इंच। ढाई इंच हम गला रखेंगे तो यहाँ पे साढ़े पाँच इंच हमारा हो जाएगा। यहाँ पे जी हमारा गला जब हम सिलाई करेंगे आधा इंच उधर दबेगा, आधा इंच इधर, तो हमारे यहाँ पे गला इतना हमारे शोल्डर बचेंगे। अब हम साढ़े पाँच इंच यहाँ पे आर्म होल लेंगे और अड़तीस हमारा सीना है तो उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े नौ इंच, दो इंच हम लेंगे मार्जिन। बत्तीस हमारी कमर है, आठ इंच लेंगे, एक इंच डॉट के लिए दो इंच हमने यहाँ पे भी नीचे भी मार्जिन दिया है कमर की तरफ। एक इंच से हम आर्म होल की गोलाई करेंगे।
अब देखिए, अब हम गले को, ये शोल्डर है हमारे, यहाँ पे हमें डाउन कर रहे हैं, जिससे कि हमारे कंधे बिल्कुल नहीं सरकते हैं। यहाँ पे आप गला हमारा डीप है तो हम ज़रूर डाउन करेंगे आधा इंच। यहाँ पे हमने शोल्डर डाउन कर दिए। गले की तरफ हमें डाउन करने हैं। यहाँ पे गले का निशान हम लगाएंगे, जहाँ से हमने डाउन किए हैं वहीं से हमें नापना है दस इंच। नीचे से यहाँ पे गला करेंगे लगभग तीन साढ़े तीन इंच आप कर सकते हैं। यहाँ पे एक बॉक्स बनाएंगे और यहाँ पे गोल गले का शेप दे देंगे, ऐसे थोड़ा फैलाते हुए। यहाँ पे डॉट का निशान लगाएंगे, चार साढ़े चार इंच से पाँच इंच की लगभग डॉट आप रखिए यहाँ पे। तो जो हमारा बैक पार्ट है यहाँ पे पूरी कंप्लीट मार्किंग हो गई है। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। अब इसकी कटिंग हमने जो बैक पार्ट की कर ली है, अब वो इस पर रख के ही हमें कटिंग करना है। ऐसे देखिए आप बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट कर लीजिए। अगर आपका सेट नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे पिन भी, पिन से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। यहाँ पे बिल्कुल हम मार्किंग कर लेंगे। अभी कहाँ पे हमें जो हमारे आगे का पार्ट होता है कहाँ पे हमें बड़ा लेना पड़ता है, ये देखिए हमें नीचे से हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे कपड़ा, क्योंकि हम जो बेल्ट वाला blouse बनाएंगे। अगर आप बिल्कुल सिंपल फोर टक वाला बना रहे हैं तो आप यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा लीजिए और आर्म होल की तरफ से आधा इंच, नीचे की तरफ से कमर की तरफ से एक इंच ये हम लेंगे डॉट के लिए। पूरी हमने मार्किंग कर ली। अब इसकी पहले हम कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ से ढाई इंच जो हम गला फैलाएंगे और जो गले आगे के पार्ट के गले की लंबाई है सात इंच, यहाँ पे निशान लगा लेंगे। नीचे से तीन इंच, यहाँ पे एक बॉक्स बना लेंगे और गोल गला बनाएंगे।
यहाँ पे गोल गला बना लेंगे। आधा इंच यहाँ पे जो हम आर्म होल की तरफ से गहराई देते हैं वो लगभग आधा इंच हम दे देंगे। गहराई आपको कहाँ पे देनी है ये ध्यान रखें। मेरी यहाँ पे हमने गहराई दी है और नीचे से तीन इंच पर निशान लगाएंगे। ऐसे बिल्कुल हम सीधा कर लेंगे डॉट के बेल्ट के लिए। ऐसे ऊपर की तरफ शेप दे देंगे। यहाँ से लेंगे साढ़े चार इंच, पाँच इंच भी ले सकते हैं आप। यहाँ पे ढाई इंच के एक डॉट का निशान लगाएंगे। दो दो इंच का गैप देके हम डॉट के निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो निशान लग गए, अब इसकी हम पहले कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग कैसे करनी है, जैसे हमारे निशान लगे वैसे ही हमें यहाँ पे कटिंग करनी है। तो यहाँ पे ये हमने कटिंग कर ली है। ये हमारे आगे का पार्ट है, यहाँ पे कट हो गया। अब हमारी जो कपड़ा बचा है हमारा थोड़ा, उसमें हम बाजू निकालेंगे। तो बाजू हम कैसे निकालेंगे, कम कपड़े में। जब हमारा कम कपड़ा बचता है तो हमें बाजू कैसे निकालनी है, यहाँ पे एक बार फोल्ड था, एक बार और फोल्ड कर लेंगे। साढ़े पाँच इंच की हमें बाजू तैयार चाहिए। आधा इंच लगभग हम इधर हमारा जो कपड़ा है अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, वो हम हटा देंगे। यहाँ पे निशान लगा लेंगे और जितनी हमारे यहाँ पे बाजू निकल रही है उतनी हम यहाँ पे निकाल लेंगे। नीचे से तीन इंच हम डाउन करेंगे और बिल्कुल आपको ऐसे शेप देना है बाजू का। देखिए बिल्कुल सरल तरीके से। और छः इंच हमारी गोलाई है तो गोलाई हमारी ऊपर से आ जाएगी यहाँ पे। अब लेकिन बाजू नीचे से पूरी लंबाई में हमारी कवर नहीं होगी, तो यहाँ पे हम ऐसे कट करेंगे और कैसे ज्वाइंट करेंगे तो देखिए जो हमारा कपड़ा बचा है उसको हम नीचे से ऐसे हमें यहाँ पे ज्वाइंट मारने होंगे, तब हमारी ये बाजू लंबाई में कंप्लीट होगी। आधा इंच हम यहाँ पे गहराई दे देंगे बाजू की और हम निशान लगा लेंगे। जो हमने निशान लगाए हैं वो आगे की तरफ हमें ज्वाइंट करनी है बाजू, ये ध्यान रखें। जो हमारा गला हमने यहाँ पे मार्किंग किया उसको भी हम यहाँ पे कट कर लेंगे। यहाँ पे गला हमने कट कर लिया है। अब हमें क्या करना है, जो हमारा फैब्रिक है उसको हम यहाँ पे बिछा लेंगे डबल फोल्ड करके और यहाँ पे उल्टा बिछाएंगे। उल्टा करके यहाँ पे हमें बिछाना है। बिल्कुल ही पतला है हमारा, जो साड़ियों के साथ फैब्रिक निकलता है वो ही है।
बिल्कुल ऐसे आप बिछा लीजिए। और बंद, देखिए बंद वाला हिस्सा अपनी तरफ हम रख के बिछाएंगे, जिससे कि जब हम पार्ट रखें तो आप ये ध्यान रखें कि बंद वाला हिस्सा हमारी तरफ है और वैसे ही हम जो हमने पार्ट कट किए वैसे ही आपको रखने हैं। किधर बंद वाला हिस्सा है, किस किधर खुला हुआ हिस्सा है। बिल्कुल ऐसे सेट कर लेंगे। फिर जो हमारे पार्ट यहाँ पे कट किए हमने वो यहाँ पे सेट करेंगे। बंद वाला देखिए हिस्सा हम अपनी तरफ रखेंगे गले का, जिससे कि जब हमारा, जब हम इसको अटैच करेंगे तो सही से हमारा अटैच हो जाए। अगर आप खुले वाले हिस्सा हम दूसरी तरफ पलट के रखेंगे तो हमारे यहाँ पे कपड़ा ही कट जाएगा और सही ब्लाउज ही नहीं निकल पाएगा। यहाँ पे ऐसे साइड का दूसरी तरफ भी आगे से खुला है तो हम यहाँ पे इसको ऐसे पलट के रख सकते हैं खुले वाले हिस्से की तरफ, और नीचे हमारी बेल्ट आ जाएगी। पहले हम कट कर लेंगे इसको, जो हमारा बैक पार्ट है इसको हम कट करेंगे। अब जो हमारे आगे का पार्ट है उसको भी हम यहाँ पे कट कर लेंगे। आपको एक्स्ट्रा ही कट करना है। जो हमारे बिल्कुल पतले कपड़े होते हैं उनको थोड़ा ज़्यादा ही एक्स्ट्रा आप कट कीजिए, इसलिए कि अच्छी तरीके से हम जॉइंट कर सकते हैं। अगर आपका मोटा कपड़ा है तो उसको तो अगर थोड़ा भी आप मार्जिन दे रहे हैं तब भी आप जॉइंट कर सकते हैं, लेकिन पतले कपड़े पर ज़्यादा ही हमें मार्जिन देना पड़ेगा, तब हम कट करेंगे इसको, तो जैसे कि सही से हमारा जो अब इस जो हमारा कपड़ा बचा है इसमें हम बाजू यहाँ पे निकाल लेंगे ऐसे रख के। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा कटिंग का वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। अगर आप किसी चीज़ की आपको कटिंग या सिलाई देखनी है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे कि हमें आसानी हो आगे वीडियो बनाने में। धन्यवाद।